मैंगो की बनाएंगे जो बच्चे और बड़ों को बहुत पसंद आएगी क्योंकि आजकल गर्मिया है और मैंगो का सीजन है तो आएए इसे बनाना हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों मैंने एक टोरी सूजी की लिए है और थोड़े से बीगे हुए बडाम लिए है तो अब हम कड़ाई लेंगे उसमें एक टोरी सूजी डालकर अच्छी तरह भून लेंगे सूजी को हम पांच मिंट तक लो फ्लेम पर गॉल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे भीच भीच में हिलाते रहेंगे अच्छी तरह भून लेंगे और लो फ्लेम पर भूलेंगे तेज गैस नहीं करेंगे नहीं तो जल जाएगी तो सूजी हमारी अब रोस्ट हो चुकी है ऐसे ही सूजी को भूनना है तो इसमें मैं आधिक टोरी देशी घी की डालूंगी अपने हिसाब से मैं इसमें देशी की डाल रही हूँ और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह हिलाते रहेंगे तांकि जलना जाए ऐसे ही हिलाते रहेंगे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे गैस को हम लो फ्लेम में ही रखेंगे तो दोस्तों इसमें अब मैं धाई पॉने तीन कटोरी पानी डाल रही हूँ और इसको हम अच्छी तरह पका लेंगे अब तांकि यह अच्छी तरह घुल जाए और इसमें आधी कटोरी चिल्नी डाल रही हूँ तो दोस्तों आप मीठा अपने हिसाब से डाल सकते हैं जैसे कि जो जितना आपको पसंदो केईों को मीठा कम पसंद होता है सभी की अपनी अपनी पसंद होती है तो मीठा आप अपने हिसाब से ही डाले अब हम इसमें मैंगो डालेंगे मैंगो को मैंने छोट छोट पीस में कट कर लिया था इसमें हम मैंगो मिक्स कर लेंगे मैंगो डालने से बहुत अच्छा फलेवर आता है और थोड़ा सा इसमें मैंगो सेंस डालेंगे अगर आपके पास है तो डाल लेना अगर नहीं है तो कोई बात नहीं मैंगो से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है दोस्तों आप एक वाज रूट राए करना बच्चों को बहुत पसंद आएगी ऐसी रेस्पी खाने में बहुत टेस्टी है और देखने में बहुत अच्छी लग रही है कुछ अलग तरह की टिश लग रही है यह बहुत ही इजी है और असान रिक्के से पनाई है जो कि हमारे घर में अवेलेवल समानों उसी के हिसाब से तो इसको हम कटोरी में डालके बदाम के साथ और मैंगो के साथ डेकोरेट कर लेंगे इसको चाहे आप गरम खाएं चाहे आप इसको ठंडा करके खाएं यह खाने में बहुत टेस्टी है आप इसे एक वाज रू ट्राइ करना आई होप आपको मेरी यह रेस्पी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शियर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें